नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे ovarian cancer के बारे में, यह समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से यह प्रेजेंट करता है और इसके मैनेजमेंट के ऑप्शंस क्या-क्या हो सकते हैं। इसमें यह भी जानने की बात होगी क्या क्लिनिकल प्रेजेंटेशन होगा, कैसे हम उसमें इन्वेस्टिगेशन करेंगे और लास्ट में मैनेजमेंट का बात तो होगा ही। लेकिन यहां पर जो पढ़ने का हमारा मकसद है वो है किस लेवल पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या होगा केस स्टडी बेस्ड हमसे क्वेश्चंस, और उन्हीं सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए आज हम ovarian cancer पर बात करेंगे। Ovarian cancer में आगे बढ़ने से पहले दो चीजें आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए। पहला, ओवरी का हिस्टोलॉजिकल डिटेल्स। दूसरा, नियोप्लेजिया की बेसिक समझ। तो जो हम नियोप्लेजिया PATHOLOGY में पढ़ते हैं वहां पर हम ट्यूमर मार्कर्स के बारे में पढ़ते हैं, उन सारी चीजों का यहां पर एक रोल होगा। दूसरी बात, जो हम एनाटॉमी में हिस्टोलॉजी की बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखते हैं ओवरी के लिए, उनकी भी हमारे लिए जरूरत होगी बेहतर तरीके से समझ रखने। एक बात यह भी समझना होगा कि अगर ओवरी में नियोप्लास्टिक चेंजेस हो रहे हैं, अगर वहां ट्यूमर डेवलप हो रहा है तो वो किस तरीके के स्ट्रक्चर में अपने आप को बदलने का प्रयास करेगा। यानी जब उसमें नियोप्लास्टिक चेंजेस होते हैं तो वो अपने आसपास के स्ट्रक्चर जैसा ही डेवलप होने का प्रयास करता है। जैसे ट्यूमर सेल्स में अगर आप सोचें तो सबसे आसपास में ओवरी के कौन सी सेल्स होती हैं, किसकी सेल्स सबसे आसपास होती हैं, कौन सी स्ट्रक्चर उसके सबसे करीब होता है, तो फैलोपियन ट्यूब उसके आसपास सबसे करीब होता है। तो अगर कोई यहाँ पर ट्यूमर डेवलप हो रहा होता है तो वो यहाँ के एपिथेलियल सेल्स के जैसा, यानी फैलोपियन ट्यूब के जैसा यहाँ पर सेल्स ग्रो करना शुरू कर देती हैं। इसी तरीके से देखा गया है कुछ मामलों में ये जो सेल्स ओवरी में ग्रो कर रही होती हैं वो इंडोमेट्रियल सेल्स के जैसे यहाँ पर ग्रो करना शुरू कर देती हैं। तो जो यहाँ ट्यूमर के सेल्स प्रोलिफरेट करते हैं उनकी आइडेंटिटी ऐसी लगती है जैसे इंडोमेट्रियल सेल्स के जैसी होती है। इसी तरीके से देखा गया है कुछ मामलों में सर्विक्स के सेल्स की जैसी कैरेक्टरिस्टिक्स दर्शाने वाले यहाँ पर सेल्स ग्रो करते हैं। कुछ मामलों में देखा गया है कि ये यूरिनरी ब्लैडर के जैसे सेल्स को यहाँ पर प्रोलिफरेट करना शुरू कर देते हैं। अब सवाल यह है कि इस तरीके के प्रोलिफरेशन यहाँ पर होते क्यों हैं? तो उसके लिए कारण होता है बार-बार ओवरी में इंजरीज होना, बार-बार ओवरी में इंजरीज होना। बिल्कुल इस चीज को आप ऐसे सोचें कि हर महीने मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान ओवरी की एपिथेलियल लेयर डैमेज होती है, जिसके कारण उसके भीतर से सेकेंडरी oocytes बाहर निकलते हैं। आप समझ सकते हैं हर महीने अगर एपिथेलियल की दीवारें, ओवरी की एपिथेलियम की दीवारें अगर डैमेज हो रही हैं, बाद में फिर वो हील होती हैं। हील हर बार सही तरीके से हो ये ज़रूरी नहीं होता है। तो उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सीए ओवरी के बारे में बात करनी होगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला बात है। अभी तक जो भी बात हमने आपके साथ डिस्कस किया है वो एपिथेलियल लेयर में होने वाले चेंजेस और एपिथेलियल लेयर में अगर कोई ट्यूमर ग्रो करेगा तो वो फैलोपियन ट्यूब के जैसे अपनी स्ट्रक्चर रख सकता है, वो इंडोमेट्रियल सेल्स के जैसे अपनी स्ट्रक्चर रख सकता है, वो सर्विक्स के जैसे अपनी स्ट्रक्चर रख सकता है, वो यूरिनरी ब्लैडर के जैसे अपनी सेलुलर स्ट्रक्चर रख सकता है। इस तरीके के ओवरी में होने वाले चेंजेस के बारे में बात की। तो अभी तक हमने सिर्फ बाहरी लेयर की बात किया, इसलिए मैंने आपसे कहा भीतर जो ग्राफियन फॉलिकल्स के लेवल पर होने वाले चेंजेस को ध्यान में रखें। इस तरीके से जो जर्म लेयर पर होने वाले ट्यूमर के लेवल पर बात करें तो ये सारी चीजें हमारे डिस्कशन का पार्ट होने वाले हैं। इसीलिए अब हम अगले लेवल पर थोड़ा सा और डिटेल में चलेंगे। तो ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आगे की पूरी की पूरी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए इस डायग्राम की मदद लेते हैं। आप देखें हर महीने यहाँ पर फॉलिकल्स ग्रो करते हैं। जब ये फॉलिकल्स ग्रो करते हैं तो उसके बाद ओवुलेशन होता है। ओवुलेशन के बाद ये एपिथेलियम रप्चर होती है। इस दौरान देखा जाए तो बाहर की ओर है सरफेस एपिथेलियम। ये जो सरफेस एपिथेलियम जो डार्क कलर से दर्शाई गई है, ये सरफेस एपिथेलियम हर महीने रप्चर होती है और ये दोबारा रप्चर होने के बाद हील भी होती है। जब ये हील होती है, फॉल्टी हीलिंग होगा, तो आप समझ सकते हैं वहां पर सेल्स कुछ ऐसे हों जो आसपास के सेलुलर कंट्रोल से बाहर हो जाएं, तो फिर वहां पर epithelial tumour, epithelial cell tumour develop होने के चांसेस होते हैं। ओवरी का कैंसर होने का एक बड़ा कारण एपिथेलियल सेल ट्यूमर होता है। सवाल जो हमसे पूछा जाता है वो एपिथेलियल सेल ट्यूमर के बजाय बाकी सारे ट्यूमर से हमसे पूछे जाते हैं। तो हालांकि ओवरी में जो सबसे कॉमन ट्यूमर होता है वो एपिथेलियल लाइनिंग की द्वारा जो डेवलप होने वाले ट्यूमर होते हैं वो सबसे कॉमन होते हैं, लेकिन क्वेश्चन जो हमसे पूछा जाएगा वो एपिथेलियल लाइनिंग वाले जो डेरिवेटिव ट्यूमर्स होते हैं उस पर क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं। ज्यादा क्वेश्चन बाकी सारे ट्यूमर से पूछे जाते हैं। बाकी सारे ट्यूमर्स देखते हैं, बाकी सारे में एपिथेलियल जो जर्मिनल एपिथेलियम है उसके लेवल पर देखें, जर्मिनल एपिथेलियम से जो ट्यूमर डेवलप होते हैं जर्म सेल ट्यूमर कहलाते हैं। तो सरफेस एपिथेलियम के नीचे जर्मिनल एपिथेलियम होती है जहां से प्राइमरी फॉलिकल ग्रो करते हुए ये ग्राफियन फॉलिकल तक बदलता है। आपको सारी जानकारी है। और इसके भीतर आप देखें, इसके भीतर जब ये फॉलिकल ग्रो कर रहे होते, primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, Graafian follicle के लेवल पर जब ये ग्रो कर रहे होते तो इसके भीतर होता है एक ऊसाइट जो रेड कलर से दर्शाया गया। ये ऊसाइट आप देख रहे हैं, ये ऊसाइट पहले प्राइमरी ऊसाइट होता है, बाद में मियोटिक डिवीजन करते हुए सेकेंडरी ऊसाइट तक बदल जाता है और ये ओवुलेशन के दौरान रिलीज किया जाता है। कल्पना करें कि यहाँ पर जर्मिनल एपिथेलियम के लेवल पर ही, शुरुआती लेवल पर ही अगर कोई ट्यूमर डेवलप होगा तो वो जर्म सेल ट्यूमर कहलाता है। अगर इन ग्रोइंग फॉलिकल के सेल्स के लेवल पर कोई ट्यूमर डेवलप हो रहा हो तो यहाँ पर दो तरीके के सेल्स होती हैं, आप जानते भी हैं, बाहर की ओर होती हैं थीका सेल्स। जब ये फॉलिकल ग्रो कर रहे होते हैं तो उनमें डिफरेंशिएशन होता है, आप जानते हैं ना, बाहर की ओर थीका सेल होती है, अंदर की ओर ग्रेनुलोसा सेल्स होती है, उसके भीतर ऊसाइट्स ग्रो कर रहा होता है। इतनी बेसिक समझ होगी। जो थीका सेल्स होती है वहां से कोई ट्यूमर डेवलप करने लगे, ग्रेनुलोसा सेल से कोई ट्यूमर डेवलप होने लगे तो उसे हम सेक्स कॉर्ड ट्यूमर कहते हैं। तो यहां पर ये जो बाहरी लाइनिंग है ये है थीका सेल के अंदर ग्रेनुलोसा सेल्स की, यहां से कोई ट्यूमर डेवलप होने लगे तो उसे हम सेक्स कॉर्ड ट्यूमर कहते हैं। तो आगे ज्यादा कंफ्यूजन में नहीं रहना है, दो ही तीन चीजों को ध्यान में रखना है। अगर जर्मिनल एपिथेलियम से है तो जर्म सेल ट्यूमर है, अगर वो थीका सेल ग्रेनुलोसा सेल से है तो उसे सेक्स कॉर्ड ट्यूमर कहते हैं, क्योंकि आप समझ सकते हैं ना कॉर्ड जैसी स्ट्रक्चर, तो सेक्स कॉर्ड, अंदर ऊसाइट्स हैं और बाहर वो सपोर्ट के लिए, तो सेक्स कॉर्ड ट्यूमर कहलाते हैं। जो जर्म सेल वाले होते हैं वो तो जर्मिनल एपिथेलियम वाले जर्म सेल ट्यूमर कहलाएंगे ही। एपिथेलियम से जो फर्दर किस तरीके का डिफरेंशिएशन हो रहा है एपिथेलियल लाइनिंग से, सरफेस एपिथेलियम से जो डेवलप होने वाले ट्यूमर होते हैं उनमें किस नेचर के सेल्स डेवलप हो रहे हैं, सरफेस एपिथेलियम में किस नेचर का सेल डेवलप हो रहा है, क्या वो फैलोपियन ट्यूब के जैसा डेवलप हो रहा है, क्या वो इंडोमेट्रियम जैसा डेवलप हो रहा है, क्या वो सर्विक्स के जैसा डेवलप हो रहा है, क्या वो यूरिनरी ब्लैडर जैसा डेवलप हो रहा है, उसके आधार पर इन्हें नाम रखते हैं। जैसे सरफेस एपिथेलियम आप देख सकते हैं जो सबसे बाहर लेयर है, अगर यहाँ पर कोई ट्यूमर डेवलप हो रहा है और ट्यूमर की सेल्स की डिफरेंशिएशन कुछ फैलोपियन ट्यूब के जैसी होती है तो उसे सीरस टाइप कहा जाता है। इसी तरीके से इंडोमेट्रियल टिश्यू जैसा होगा तो यहाँ पर एंडोमेट्राइड क्लियर सेल ट्यूमर कहते हैं। इसी तरीके से अगर सर्विक्स के जैसा होगा तो म्यूसिनस, थोड़ा चिपचिपा होता है म्यूसिनस, और आप देख सकते हैं फैलोपियन ट्यूब के जैसे जो मामले होते हैं वो सबसे ज्यादा होते हैं तो उसे सरफेस एपिथेलियम कहा जाता है। सेक्स कॉर्ड वाले मामले जो थीका और ग्रेनुलोसा सेल्स के लेवल पर होता है तो उसमें ग्रेनुलोसा सेल्स ट्यूमर और थीका सेल ट्यूमर की बात कही जाती है। जर्म सेल से यहाँ जो भीतर के जर्मिनल एपिथेलियम से जो शुरुआती लेवल पर ट्यूमर डेवलप होते हैं उन्हें हम जर्म सेल ट्यूमर कहते हैं। इसमें हम dysgerminoma, yolk sac tumour, immature teratoma की बात करेंगे। ये होते क्या हैं, कैसे डेवलप होते हैं, इन सारी चीज़ों पर अब हम डिस्कस करते हैं। ओवेरियन ट्यूमर को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इस बेसिक अंडरस्टैंडिंग से अपनी बात शुरू करें। ओवरी, उसके आसपास की स्ट्रक्चर, फैलोपियन ट्यूब जो सबसे करीबी है, जो इसका सबसे परम मित्र है, उसी के जैसे ही अपने सेल्स के स्ट्रक्चर को बनाने का प्रयास करते हैं। फैलोपियन ट्यूब के जैसा हो सकता है ये इंडोमेट्रियल लाइनिंग के जैसा हो सकता है, ये सर्विक्स के जैसा हो सकता है, यूरिनरी ब्लैडर के जैसा, यहाँ पर सेल्स ग्रो करना शुरू कर दें। तो मैंने आपको बताया ना कि ये बेसिक समझ होनी चाहिए। सरफेस एपिथेलियम पर कोई ट्यूमर डेवलप होता है तो वो एपिथेलियल ट्यूमर होता है या एपिथेलियल सेल ट्यूमर होता है। इसी के नीचे होता है जर्मिनल एपिथेलियम, जहां से primordial follicle, primary follicle, secondary follicle, Graafian follicle develop करते हैं। पता है ना, ये आपकी जानकारी है। तो इसमें जर्मिनल एपिथेलियम के लेवल पर जर्म सेल ट्यूमर, इसमें कितने फर्दर नाम आपको याद रखने हैं उन सारी चीजों पर अभी हम बात करेंगे। जर्म सेल ट्यूमर फर्दर हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसमें ट्यूमर मार्कर्स के लेवल पर क्वेश्चन कई सारे पूछे जा सकते हैं। कैसे उन ट्यूमर मार्कर्स को याद रखना है, कैसे क्लिनिकल प्रेजेंटेशन होगा, उन सारी चीजों पर हम बात करेंगे। आगे देखें तो थीका सेल और granulosa cells in growing follicle के लेवल पर, तो जब ये शुरुआती स्टेज में था तो जर्म सेल थोड़ा और प्रोलिफरेट करके गया, तो जब इसमें theca cell granulosa cells develop हो गए तो सेक्स कॉर्ड ट्यूमर के लेवल पर बात करनी होगी। यहाँ पर ये और डिफरेंशिएट करके ग्राफियन फॉलिकल में बदल जाता है। यहाँ पर देखें तो इसमें फर्दर हम देख रहे हैं किस तरीके से एपिथेलियल और ये जर्मिनल एपिथेलियम, जो सरफेस एपिथेलियम की दीवारें उन पर आप फोकस करें। ये हर महीने मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान बार बार रप्चर्ड होती हैं, बार बार हील होती हैं। हो सकता है फॉल्टी हीलिंग हो रहा है जिसके कारण नियोप्लास्टिक चेंजेस हो रहे हों, यही कारण बनते हैं एपिथेलियल सेल ट्यूमर डेवलप होने के। इस कॉन्सेप्ट को अपने दिमाग में रखना है। प्राइमोर्डियल, प्राइमरी, सेकेंडरी, इन लेवल पर शुरुआती स्टेज में अगर कोई ट्यूमर डेवलप होता है तो जर्म सेल, अगर थोड़ा बाद में डिफरेंशिएशन के दौरान अगर कोई डेवलप होता है तो सेक्स कॉर्ड, और जो इसकी बाहरी लेयर होती है इस पर अगर कोई हुआ तो सरफेस एपिथेलियम, तो एपिथेलियल सेल ट्यूमर। इतनी ही बात हमें पता होनी चाहिए। अब इसी बात से रिस्क फैक्टर का अनुमान लगाया जा सकता है। कोई भी ऐसी फीमेल जहां पर ओवरी बार बार रप्चर हो रही हो, उसमें ओवरियन ट्यूमर डेवलप होने का रिस्क ज्यादा होता है। बार बार ओवरी रप्चर हो रहा होगा, बिल्कुल, जिनमें मेंस्ट्रुअल साइकिल ज्यादा होगा। मेंस्ट्रुअल साइकिल किनमें ज्यादा होगा? जिनमें मेनार्की समय से पहले और मेनोपॉज समय के बाद, यानी लंबा मेंस्ट्रुअल साइकिल का फेज चला हो। ऐसी फीमेल जिन्होंने नलीपैरस रही हैं या जिनके कम बेबी हुए हों, तो उनमें ओवरियन ट्यूमर डेवलप होने के रिस्क ज़्यादा होते हैं, क्योंकि बार बार ओवरी रप्चर होगा, ओवरियन एपिथेलियल सेल्स हील होते हैं और उस दौरान ओवरियन ट्यूमर डेवलप होने का रिस्क ज़्यादा होता है। और यहाँ पर ये जो हीलिंग वाली प्रोसेस, इसको अपने दिमाग में रखिए, सबसे ज़्यादा इसी वजह से एपिथेलियल सेल ट्यूमर डेवलप होते हैं। फिर मैंने आपसे कहा कि एक और टाइप है, इससे थोड़ा सा पहले जर्म सेल और थोड़ा सा आगे बढ़ गया तो थीका सेल और ग्रेनुलोसा सेल्स के लेवल पर। तो थीका सेल आप जानते ही हैं टेस्टोस्टेरोन को रिलीज करता है, ये जानकारी है आपकी, मेंस्ट्रुअल साइकिल में हमने बात किया है। ग्रेनुलोसा सेल्स एस्ट्रोजन को रिलीज करते हैं, तो ये सेक्स कार्ड ट्यूमर का एग्जाम्पल बनते हैं। तो आप समझ सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा फॉलिकल होगा, ज़्यादा से ज़्यादा वो बनेंगे, एपिथेलियल सेल्स की लाइनिंग रप्चर होगी, फॉल्टी हीलिंग होगा, एपिथेलियल ट्यूमर इसी वजह से डेवलप होता है। और जो ओवेरियन ट्यूमर के अधिकतर मामले होते हैं वो ओवेरियन ट्यूमर के अधिकतर मामले एपिथेलियल ट्यूमर के ही होते हैं। मैंने आपको बताया रिस्क फैक्टर के बारे में, तो early menarche, late menopause, nulliparity, obesity, obesity होने की वजह से एस्ट्रोजन ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज होते हैं। फिर डायबिटीज़, पीसीओएस के मामले, यानी हाई एस्ट्रोजन के स्टेट को भी यहाँ पर थोड़ा सोचा जा सकता है। ओबेसिटी हाई एस्ट्रोजन को कैसे डेवलप कराती है उसके बारे में भी आपकी जानकारी है। मैंने आपको बताया था एस्ट्रोजन के कई सारे फॉर्म हैं, E one form, E one, E two, E three, इस तरीके से हम जानते हैं। तो जो ई टू वाला फॉर्म है वो ग्रोइंग फॉलिकल के भीतर डेवलप होता है, लेकिन जो ई वन वाला फॉर्म है वो पेरिफेरल एडिपोज टिश्यू में डेवलप होता है। तो उस लेवल पर जो होने वाले चेंजेस हैं उनके लेवल पर ओबेसिटी के कनेक्शन को सोचा जा सकता है। पीसीओएस के मामले आपको पता ही है। यहाँ पर कुछ जीन्स भी हैं जो ओवेरियन ट्यूमर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसमें देखा गया है ब्रैका वन, ब्रैका टू, ये ट्यूमर सप्रेसर जीन है। आगे आप नियोप्लेजिया की बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर जितने भी पॉइंट्स आपको बताए गए हैं उनको PATHOLOGY से लिंक करें, और जब PATHOLOGY में नियोप्लेजिया को स्टडी करें तो वहां से इसके कनेक्शन को देखें। सारे पॉइंट की सिमिलरिटी अगर हम बना करके चलेंगे काफ़ी आसान हो जाता है। तो ब्रैका वन, ब्रैका टू किस कैटेगरी का जीन है? ट्यूमर सप्रेसर जीन है। इसमें ज़्यादा रिस्क ओवेरियन ट्यूमर डेवलप होने का किसकी वजह से होता है? ब्रैका वन की वजह से होता है। ब्रैका वन का लोकेशन किस क्रोमोसोम पर होता है? क्रोमोसोम नंबर 17 पर होता है। आप ऐसे कह सकते हैं ब्रैका, ब्रैका को हमारे भोजपुरी लैंग्वेज में बड़का कहते हैं, बड़का, बड़का मतलब बड़ा वाला, बड़का, बड़का है ना, तो बड़ा वाला, बड़का, बड़ा वाला। तो जो बड़ा वाला होता है उसमें क्रोमोसोम नंबर 17 होता है, और जो छुटका होता है मतलब ब्रैका 2 होता है उसमें क्रोमोसोम नंबर 13 के बारे में आपको याद रखना है। तो ब्रैका क्रोमोसोम नंबर 17 पर यह पाया जाता है, इसमें ज्यादा रिस्क होता है। तो यहां पर ब्रैका 1 ब्रैका 2 के बारे में हम लोगों ने देख लिया। ऐसे ही एच एन पी सी सी, ये डीएनए रिपेयर जीन है, ये भी ovarian cancer के 15% मामलों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर क्रोमोटो-, क्रोमोसोम नंबर 17 की बात करें, बी आर सी ए वन की बात करें जिसका वर्स्ट प्रोग्नोसिस होता है, तो ये बड़का वाला है 17 नंबर क्रोमोसोम्स, बड़े वाले क्रोमोसोम्स पर ये बड़ा है, ओवरी वाले मामलों के लिए जनरली रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये फीमेल प्रीडोमिनेटिंग कैंसर के लिए, ब्रेस्ट और ओवेरियन जो फीमेल कैंसर होते हैं उनके लिए। जबकि ये क्रोमोसोम नंबर 13 वाले जो मामले हो ये 25% मामलों में रिस्पॉन्सिबल होती है मेल प्रीडोमिनेटिंग कैंसर, जैसे मेल में कोई ब्रेस्ट में कैंसर या मेल के प्रोस्टेट में होने वाले कैंसर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। पीजीआई में पूछा गया question with regard to familial breast ovarian cancer. जाहिर सी बात है फैमिलियल ब्रेस्ट कैंसर यानी ये जेनेटिक लेवल पर ब्रैका 1 ब्रैका 2 को लेकर के इंफॉर्मेशन चाहते हैं, तो इसमें कुछ इंफॉर्मेशन हमारे लिए नॉलेज बढ़ाने वाला होगा, जैसे it is inherited as autosomal dominant trait के लेवल पर। बिल्कुल ठीक बात है, ये डोमिनेंट ट्रेट के लेवल पर ऑटोसोमल डोमिनेंट ट्रेट होता है। फिर it can be due to mutation in BRCA one gene on the short arm of chromosome number 17। ये ट्रू स्टेटमेंट है। ब्रैका 1 जो होता है, अगर ब्रैका 1 की बात कर रहे हैं तो वो क्रोमोसोम नंबर 17 पर होगा। अगर ब्रैका 2 की बात करेंगे तो क्रोमोसोम नंबर 13 की बात होगी। Life of life time risk of breast cancer is 99% if women carries BRCA one mutation. तो यहाँ 99% तक नहीं होता है, 80% तक होता है। हालांकि ये बात सही है, ये ऑटोसोमल डोमिनेंट ट्रेट है, लेकिन फिर भी 80% फीमेल ही इससे प्रभावित होती हैं। तो ये देखा गया 99% तक रिस्क नहीं होता है, ये रियल सिचुएशन में देखा 80% तक रिस्क होता है, इसलिए ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाता है। Life time risk of ovarian cancer is 10% if a woman carries BRCA one mutation. तो ब्रैका 1 की वजह से ब्रेस्ट कैंसर और ovarian cancer होने के रिस्क होते हैं। और ये देखा गया है ब्रैका 1 जो फीमेल प्रीडोमिनेटिंग कैंसर जिसमें ब्रेस्ट और ओवरी दोनों को इन्वॉल्व करता है, ये डेटा बेसिस पर देखा गया है ब्रैका 1 फीमेल प्रीडोमिनेटिंग कैंसर कराता है ब्रेस्ट का और ओवरी का। ऐसे ब्रैका 2 की जब बात कर रहे थे तो वहां पर मेल ब्रेस्ट कैंसर और प्रोस्टेट की बात कर रहे थे, ये बात आपको जानकारी में है। तो ब्रैका 2 मेल के ब्रेस्ट कैंसर कई बार डेवलप हो जाते हैं या फिर प्रोस्टेट में होने वाले कैंसर के लिए ब्रैका 2 जो क्रोमोसोम नंबर 13 पर पाया जाता है, ब्रैका 1 क्रोमोसोम नंबर 17 पर पाया जाता है और ये ब्रेस्ट कैंसर और ovarian cancer के लिए होता है। देखा गया है अगर किसी फीमेल में ब्रैका 1 जीन का म्यूटेशन है तो ऑटोसोमल डोमिनेटिंग ये ट्रेट होता है और इसके मामले ब्रेस्ट कैंसर के 80% एसोसिएशन वहां पर होता ही होता है। अगर ब्रैका 1 का म्यूटेशन है तो 80% रिस्क होता है ब्रेस्ट कैंसर डेवलप होने का। इसी के साथ ही साथ देखा गया 60% रिस्क होता है ovarian cancer डेवलप होने का। इस बात को रट लेना है और इसी वजह से डी ऑप्शन यहाँ पर सही नहीं है। और ई ऑप्शन में देखते हैं man with mutated gene usually develop cancer. नहीं, ये बात गलत है। आपने देखा है कि यहाँ पर ब्रैका टू का म्यूटेशन अगर है तो बहुत ज्यादा कैंसर का रिस्क नहीं होता। ब्रैका वन के मामलों में रिस्क ज़्यादा होता है, वो 80% 60% तक होता है, जबकि यहाँ पर म्यूटेटेड जीन अगर मैन में है, ब्रैका टू का है, तो वो कैंसर के डेवलप होने का उतना रिस्क नहीं रखता है। प्रोटेक्टिव फैक्टर की बात करें सीए ओवरी के मामलों में तो physical exercise, smoking, multiparity and ovulation, यानी ओवुलेशन की वजह से वॉल्स डैमेज होती हैं, एपिथेलियम डैमेज होती है, तो उसको रोकना है। चाहे आप समझ सकते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल को चाहे जैसे रोका जा सके मल्टीपैरिटी के द्वारा, ओसीपी के द्वारा, ब्रेस्ट फीडिंग के द्वारा। कैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल रुकेगा आप समझ सकते हैं ना। हाई प्रोलैक्टिन होगा तो एन ओवुलेशन की कंडीशन देखने को मिलती है, इस वजह से आप इन सारी चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं। प्रोटेक्टिव फैक्टर फिजिकल एक्सरसाइज कैसे हो सकता है? फिजिकल एक्सरसाइज होगा तो ओबेसिटी नहीं होगा, ओबेसिटी अगर नहीं होता है तो आप समझ सकते हैं जो पेरिफेरल एस्ट्रोजन हाई लेवल होते हैं वो कम हो जाएंगे, इस वजह से कैंसर का रिस्क कम हो जाएगा। तो एक बेसिक समझ हमें होना चाहिए किस जीन का म्यूटेशन है, उस पर पीजीआई ने क्वेश्चन पूछा है। ये पॉइंट न सिर्फ यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ब्रैका वन ब्रैका टू का, बल्कि ये ब्रेस्ट कैंसर जो हम सर्जरी में पढ़ते हैं वहां के लिए भी डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे एपिथेलियल सेल ट्यूमर में देख लेते हैं जो बात हमने पहले आपको बता रखा है कि इस ओवरी में ट्यूमर जो डेवलप हो रहा है आसपास के स्ट्रक्चर को हो सकता है अपने भीतर डेवलप कराना शुरू कर दे, जैसे फैलोपियन ट्यूब के जैसा हो जाएगा तो यहाँ पर serous watery variety of tumour cells develop होना शुरू हो जाएगा। तो फैलोपियन ट्यूब का नेचर कैसा होता है? सिलिएटेड सेल्स होते हैं, सीरस होते हैं, थोड़े वाटरी होते हैं, लगभग वैसी कंडीशन हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसी तरीके से देखा जाए पॉइंट नंबर टू, तो यहाँ पर इंडोथेलियल लाइनिंग के जैसा होता है। इंडोथेलियल लाइनिंग के जैसा होता है तो यहाँ पर हम एडिनोमा और एडिनोकार्सिनोमा के लेवल पर सोच सकते हैं, एंडोमेट्रियल लेवल पर एंडोमेट्राइड जो variety of epithelial cell tumour. अभी हम सिर्फ और सिर्फ एपिथेलियल की बात कर रहे हैं। एपिथेलियल सबसे ज्यादा कॉमन होता है और इसके कई सारे वैरायटीज हैं, फैलोपियन ट्यूब, एंडोमेट्रियल, और इसी वजह से एंडोमेट्राइड हम कह रहे हैं। यहाँ पर इलोंगेटेड सेल्स मिलेंगे। अगर सर्विक्स के जैसा हो गया, अब समझें ये सर्विक्स के जैसे सेल्स यहाँ पर ग्रो करना शुरू कर दिए तो म्यूसिनस होगा इसमें भी, और मैलिग्नेंट नेचर होगा तो एडिनोकार्सिनोमा। ये सारी चीजें जो नियोप्लेजिया की बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है, एडिनोमा कब कहते हैं, एडिनोकार्सिनोमा कब कहते हैं, उन सारी चीजों को एक बार आप रिकॉल करें PATHOLOGY के उस फैक्ट को, सारी चीजें याद हो सकती हैं। आप देखें ये यूरिनरी ब्लैडर के जैसा डेवलप हो सकता है, तो ऐसे मामलों में एपिथेलियल जो सेल्स होंगे उसमें ट्रांजिशनल सेल्स के जैसा यहाँ पर प्रोलिफरेशन होना शुरू होगा, यानी यूरिनरी ब्लैडर के जैसा अगर यहाँ सेल्स डेवलप होंगे ट्रांजिशनल सेल के जैसे होंगे, उन्हें हम ब्रेनर क्लियर सेल्स कहते हैं।
और ब्रेनर क्लियर सेल्स जिसमें हम एडिनोमा और एडिनोकार्सिनोमा की कल्पना कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें हम लोगों ने देख लिया। फैलोपियन ट्यूब के जैसा, एंडोमेट्रियल सेल्स के जैसा, इसमें एडिनोमा, एडिनोकार्सिनोमा, सर्विक्स के जैसा होगा तो म्यूसिनस एडिनोमा, एडिनोकार्सिनोमा, अगर वो यूरिनरी ब्लैडर के जैसा होगा तो ब्रेनर क्लियर सेल्स या ट्रांजिशनल सेल्स के जैसे होंगे जिसमें एडिनोमा, एडिनोकार्सिनोमा के बारे में हम कल्पना कर सकते हैं। तो देखते हैं एपिथेलियल ट्यूमर के बारे में, और हम जानते हैं यह सरफेस एपिथेलियम के लेवल पर डेवलप होने वाला ट्यूमर है। अधिकतर मामलों में ओवेरियन ट्यूमर बिनाइन नेचर के होते हैं और उसमें भी फैलोपियन ट्यूब के जैसी स्ट्रक्चर रखते हैं तो सिरस टाइप कहलाते हैं। ये सिलिएटेड एपिथेलियल सेल्स होते हैं, ये फैलोपियन ट्यूब के जैसा स्ट्रक्चर रखते हैं। ओवरी में देखा जाए तो एपिथेलियल सेल्स के लेवल पर बहुत सारे डिफरेंशिएशन हमने देखे। सिरस टाइप तब कहा हमने जब फैलोपियन ट्यूब के जैसा रहा, अगर सर्विक्स के जैसा रहा तो म्यूसिनस टाइप कहेंगे, अगर वो यूरिनरी ब्लैडर के जैसा रहेगा तो ब्रेनर ट्यूमर सेल्स कहेंगे। और सभी में बिनाइन को हम एडिनोमा कहते हैं और मैलिग्नेंट को एडिनोकार्सिनोमा कहते हैं। तो ये सारी चीजें आपकी जानकारी में है। एक और टर्म हमने एंडोमेट्राइड की बात किया कि जब एपिथेलियल सेल्स एंडोमेट्रियल जैसी होंगी, ये सारी चीजें आपकी जानकारी में है। यहां पर बताने का मकसद बस इतना है कि जो सिरस टाइप है उस पर ज्यादा फोकस करिएगा। आप जानते हैं ओवरऑल ओवरियन ट्यूमर में मोस्ट कॉमन कौन सा होता है? ओवरियन ट्यूमर में मोस्ट कॉमन होता है एपिथेलियल सेल ट्यूमर, और एपिथेलियल सेल ट्यूमर में सबसे कॉमन कौन सा होता है? सीरस टाइप सबसे कॉमन होता है। तो सीरस टाइप का जो बिनाइन वाला होगा उसे हम सीरस सिस्ट एडिनोमा कहते हैं। ऐसे सीरस टाइप का जो मैलिग्नेंट नेचर वाला होगा उसे सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा कहा जाता है। ध्यान रखने वाली बात यह होगी जो सीरस सिस्ट एडिनोमा होगा, चूंकि सीरस टाइप आप देखें एपिथेलियल सेल्स सबसे कॉमन, तो सीरस टाइप उसमें सबसे कॉमन, तो उसमें जो बिनाइन वाला होगा सीरस सिस्ट एडिनोमा वो सबसे कॉमन बिनाइन नेचर वाला होगा, जो मैलिग्नेंट नेचर वाला होगा सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा वो मोस्ट कॉमन मैलिग्नेंट होगा। लेकिन यहां पर बात समझने वाली एक और भी है। अभी तक आप ऐसे सोचो एपिथेलियल सबसे कॉमन तो एपिथेलियल का सीरस सबसे कॉमन, उसके बाद सीरस सबसे कॉमन तो सीरस का बिनाइन भी सबसे कॉमन मान लिया जाएगा और मैलिग्नेंट भी सबसे कॉमन मान लिया जाएगा। यहां पर एक चीज समझने वाली है, जो सीरस का एडिनोकार्सिनोमा, एडिनोमा जो होता है, सीरस का जो बिनाइन नेचर होता है वो most common epithelial benign tumour है। लेकिन जब ओवरऑल ओवरी के बिनाइन ट्यूमर की बात कही जाती है तो उस समय नाम डर्माइड सिस्ट का याद रखना है। तो वैसे देखा जाए तो सीरस टाइप का जो मैलिग्नेंट टाइप है वो overall most common malignant ovarian tumour का एग्जाम्पल बन जाता है। ये अपने इन भाई बंधुओं में सबसे कॉमन तो बिनाइन नेचर में सीरस सिस्ट एडिनोमा होता है बिनाइन नेचर में, लेकिन ओवरऑल ओवरी का most benign tumour dermoid cyst कहलाता है। तो एक ट्रॉफी, जैसे आप ऐसे समझें कि किसी स्कूल में इलेक्शन हो रहा हो तो वहां पर कोई एक पोस्ट कोई और लेके चला गया हो, बाकी सारे में मेजॉरिटी में कोई एक जीत गया हो, तो ऐसा होता भी है। तो वैसे ही यहाँ पर याद रखना एपिथेलियल सबसे कॉमन है, एपिथेलियल के जो वैरायटीज हैं वो सबसे कॉमन है, लेकिन एक मामले में जर्म सेल ट्यूमर बाजी मार जाता है जिसमें हम डिसजर्मिनोमा की जो बात कहते हैं, तो dysgerminoma most common benign tumour of ovary का एग्जाम्पल है, ओवरऑल मोस्ट कॉमन। और ओवरऑल ओवरी का मोस्ट कॉमन मैलिग्नेंट ट्यूमर के लेवल पर बात करेंगे तो सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा का नाम याद। यहाँ जो इसका बिनाइन फॉर्म है वो मोस्ट कॉमन एपिथेलियल ट्यूमर तो है, लेकिन ओवरी के लेवल पर मोस्ट कॉमन नहीं होता, ये एपिथेलियल के लेवल पर ही सिर्फ है। ये वाला ओवरऑल भी रहता है। ओवरऑल अगर बिनाइन ट्यूमर की बात करें, डर्माइड सिस्ट, जिसे हम जर्म सेल ट्यूमर के भीतर स्टडी करें। अच्छा, एक चीज और भी है कि इसका क्लिनिकल प्रेजेंटेशन कैसा होगा, तो हम देखेंगे हार्मोनल चेंजेस, ट्यूमर मार्कर्स की वैल्यूज में कितने वेरिएशंस हैं, और बहुत सारी हमें लेवल पर मदद मिल जाती है जिसके आधार पर हम अनुमान लगा पाते हैं। हम समझने का प्रयास करते हैं। एब्डोमिनल अगर मान लीजिए डिस्कम्फर्ट है, डिस्टेंशन है, उसके साथ कोई फीमेल आ रही है, अल्ट्रासाउंड करने पर ओवेरियन साइज बढ़ा हुआ है, उसके बाद हम फर्दर इन्वेस्टिगेशन करते हैं। एक ओवरऑल बात देखी गई जो एपिथेलियम सबसे कॉमन है, ये बात आपकी जानकारी में। ओवरी में जो सबसे ज़्यादा ट्यूमर ग्रो करते हैं वो आमतौर पर बिनाइन नेचर के ही हैं, चाहे आप सीरस एडिनोमा की बात करें चाहे डिसजर्मिनोमा की बात करें, यही सबसे कॉमन और सबसे ज़्यादा होने वाले ट्यूमर। तो जो ओवरी में अधिकतर ट्यूमर डेवलप होते हैं वो बिनाइन नेचर के होते हैं, और इसी वजह से साइज बढ़ने के बावजूद भी अगर हम उसे मैनेज करने का प्रयास करते हैं तो अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। ये बात कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है। Maximum ovarian tumour benign nature के ही होते हैं, इसीलिए साइज ज़्यादा बड़ी हो, क्लिनिकल प्रेजेंटेशन ज़्यादा हमें दिक्कत भरा दिखता है, लेकिन उसके बावजूद भी अच्छी प्रोग्नोसिस होती है, पेशेंट सर्वाइव कर जाते हैं। क्या क्या ऑप्शन होंगे उन पर आगे हमें डिस्कस करना है और देखते हैं इसी बात पर आधारित एपिथेलियल ovarian cancer को फोकस करते हुए question following are true with regards to with regards to epithelial ovarian cancer. तो इसमें कौन कौन सी बात सही है एक्सेप्ट, तो पीक इंसिडेंस 50 टू 70 इयर्स बिल्कुल ठीक बात है, यहाँ पर ऐसा होता है। लेट प्रेजेंटेशन बिल्कुल, अगर हम पीक इंसिडेंस की बात कर रहे हैं पोस्ट मेनोपॉजल फीमेल की, तो लेट प्रेजेंटेशन है ही। यहाँ पर वैग सिम्टम होते हैं, यहाँ पर जो वेग symptoms जो यहाँ पर देखने को मिलते हैं वो हार्मोनल चेंजेस के आधार पर कम, बल्कि simple epigastric pain, ascites, nausea, vomiting की प्रेजेंटेशन लेकर के पेशेंट आमतौर पर आते हैं। एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट की symptoms के साथ पेशेंट आते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। अधिकतर ट्यूमर एडवांस स्टेज तक पहुंच चुका होता है at the time of diagnosis, और अगर हम उसे मैनेज करने का प्रयास करते हैं तो फाइव ईयर सर्वाइवल करीब करीब सेवेंटी परसेंट तक मिल जाता है, यानी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, प्रोग्नोसिस बहुत अच्छी है। यही बात मैं आपको बताना चाह रहा था। तो इस क्वेश्चन से हमें कई सारे डेटा बेस्ड इंफॉर्मेशन मिले जो ovarian cancer पर आधारित पीजीआई में क्वेश्चन पूछे जाने का ट्रेंड रहा है वो इंफॉर्मेशन बेस्ड रहा है। अगर इंफॉर्मेशन हमारे पास ज़्यादा है तो हम ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर हुई इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से, पोस्ट मेनोपॉजल फीमेल में इसके मामले देखने को मिलते हैं, सर्वाइवल अच्छा होता है, ये भी हमें पता चल गया, और अधिकतर मामले एपिथेलियल सेल ट्यूमर से एसोसिएटेड होते हैं। वेग सिम्टम होते हैं, nausea, vomiting, epigastric pain, ascites के मामलों के साथ पेशेंट प्रेजेंट करते हैं। तो चलते हैं, देखते हैं जिसमें एपिथेलियल में सीरस ट्यूमर होता है उसके लेवल पर बात करते हैं। तो यहाँ पर एडिनोकार्सिनोमा के पॉइंट ऑफ व्यू से फोकस करते हुए हम बात करेंगे। यहाँ पर जो सेल्स ग्रो करते हैं वो फैलोपियन ट्यूब के जैसे होते हैं, सिलिएटेड एपिथेलियम जो फैलोपियन ट्यूब के जैसा होता है। पिछले क्वेश्चन से काफी कुछ समझ में आ गया, एपिथेलियल ट्यूमर है तो उसमें पोस्ट मेनोपॉजल मामले देखने को मिलते हैं। रिस्क ऑफ मैलिग्नेंसी, अगर आप सीरस टाइप में बात करते हैं तो अधिकतर एडिनोमा ही होता है। सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा जो मामले होते हैं वो 20% ही होते हैं। बायलेटरल भी 30 टू 50% मामलों में ये प्रेजेंट कर सकता है। सीरस सिस्ट ट्यूमर जो होते हैं उनमें सैमोमा बॉडीज पाए जाते हैं, कंसेंट्रिक रिंग लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। सैमोमा बॉडीज कहाँ पर पाया जाता है और सारे, आ, कई सारे जगहों पर इस तरीके के कंसेंट्रिक रिंग लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। तो सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा या सीरस ओवेरियन ट्यूमर करके आपको ऑप्शन मिल सकता है। ये पेपिलरी थायराइड कार्सिनोमा में, मेनिंजियोमा में भी इस तरीके के स्ट्रक्चर, मेसोथेलियोमा में भी इस तरीके के स्ट्रक्चर मिल जाते हैं। सवाल ये भी पूछा गया है सेमोमा बॉडीज होते क्या हैं? ये कैल्शियम रिंग होते हैं। ये डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन की वजह से कंसेंट्रिक रिंग जहां पर कैल्शियम डिपॉजिट होता है वो डेवलप होते हैं सेमोमा बॉडीज। कहां कहां? पेपिलरी थायराइड कैंसर, मेसोथेलियोमा के मामलों में, यहां पर सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा के मामलों में डेवलप होता है। ये डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन को रिप्रेजेंट करता है। डेड सेल्स वहां पर कैल्शियम आकर के रिंग फॉर्म में डिपॉजिट हो जाने की वजह से सेमोमा बॉडीज बनते हैं। जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में देख लिया था, non specific sign and symptoms हमें देखने को मिलते हैं। Patient abdominal enlargement, ascites, abdominal pain, और हालांकि यह हो सकता है ओवरियन साइट पर पाल्पेट करने पर मिल जाए, मैलिग्नेंट प्लूरल इफ्यूजन जैसी घटनाएं तक भी हमें देखने को मिल सकती है। ध्यान रखना है सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा के 30 टू 50% मामले, यानी लगभग आधे मामले बायलेटरल प्रेजेंट करते हैं, यानी दोनों ओवरी को इन्वॉल्व करते हुए होते हैं। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है? ऐसा इस वजह से पॉसिबल है क्योंकि आप जानते हैं जेनेटिक लेवल पर इसका एसोसिएशन देखा गया है। जेनेटिक लेवल पर होगा तो आप जानते हैं जो भी चीज़ जेनेटिक लेवल पर वो भी ऑटोसोमल डोमिनेंट कंडीशंस के साथ प्रेजेंट करता है, तो दोनों ही ओवरी को इन्वॉल्व करेगा। आप इस चीज़ को एक बार और कनेक्ट कर सकते हैं रेटिनोब्लास्टोमा के मामलों से। रेटिनोब्लास्टोमा अगर स्पोरेडिक यानी ऐसे ही डेवलप हो जाता है तो उसमें यूनिलैटरल प्रेजेंटेशन होता है, लेकिन रेटिनोब्लास्टोमा अगर जेनेटिक एसोसिएशन के साथ होता है तो दोनों ही आईज को इन्वॉल्व करता है। याद है आपको ये चीज? रेटिनोब्लास्टोमा के मामलों में हम नियोप्लेजिया में स्टडी करते हैं, अगर वो स्पोरेडिक म्यूटेशन होता है तो उसमें यूनिलैटरल प्रेजेंटेशन होता है, केवल जहां पर हुआ वही इन्वॉल्व करता है, लेकिन अगर जेनेटिक एसोसिएशन है तो वहां पर बायलैटरल एसोसिएशन। सेम बात यहां पर है, जेनेटिक एसोसिएशन है, ब्रैका वन जीन के साथ इसका एसोसिएशन अगर है तो बायलैटरल प्रेजेंट करेगा और 30 टू 50% मामले तक ये बायलैटरली प्रेजेंट करते हैं। इस वजह से जो हमें क्लिनिकल प्रेजेंटेशन मिलता है उसमें यह बात लिखी हुई मिलेगी, क्या दोनों ओवरी इन्वॉल्व हैं और ओवरी से आगे जो ट्यूमर सेल्स होते हैं वो ओमेंटम की मदद से, ओमेंटम आप एनाटॉमी में जानते हैं ना, पेरिटोनियल रूट से, ट्रांसपेरिटोनियल रूट से आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। ओमेंटम इसे रोकने का प्रयास करता है। ओमेंटम को इसी वजह से पुलिसमैन कहा जाता है। ये रोकने का, ट्यूमर सेल्स को आगे बढ़ने से रोकता है, लेकिन हो सकता है ओमेंटम को या वहाँ की जो पेरिटोनियल लाइनिंग है उसको इन्वॉल्व कर ले, वहाँ पर ट्यूमर आगे यहाँ से मेटास्टेसिस के दौरान ओवरी से आगे बढ़ता हुआ ओमेंटम और उसके आसपास के साइड को इन्वॉल्व कर ले। पॉसिबल ये भी है कि यहाँ पर पुलिस मैन इसको कहा तो जाता है लेकिन रोक ना पाए, ये धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए लिम्फ नोड तक पहुंच जाए, लीवर तक पहुंच जाए, लंग्स तक पहुंच जाए, stomach में पहुंच जाए। तो अभी हम ये देख रहे हैं कि नीचे से बायलैटरल दोनों साइड से ये हुआ, ओमेंटम आप जानते हैं ना, ओमेंटम एनाटॉमी में आप पढ़े हुए, तो उसने इसको रोकने का प्रयास किया, रुका नहीं, ये बढ़ता गया बढ़ता गया। तो हो सकता है ओमेंटम के लेवल पर तो हो ही जाएगा ट्यूमर, वहाँ पर तो ये पहुँच ही जाएगा अगर ये धीरे से आगे की ओर बढ़ रहा है मेटास्टेसिस के दौरान, और चढ़ते हुए आसपास के स्ट्रक्चर को इन्वॉल्व करेगा, जैसे लीवर को इन्वॉल्व कर लिया, ओमेंटम को तो इन्वॉल्व किए हुए, ये लंग्स को इन्वॉल्व कर सकता है जिसके कारण प्लूरल इफ्यूजन हो सकता है, ये ऊपर चढ़ते हुए stomach तक आ सकता है। ऐसे मामले देखने को मिलते हैं। अब इसको बताने का मकसद क्या है? इसको बताने का मकसद यह है कि ये नीचे से चढ़ता हुआ stomach तक आ गया। एक stomach में डेवलप होने वाला ट्यूमर ओवरी तक नीचे पहुंच जाता है। मतलब ये कि तुम नीचे से उठ के ऊपर आओ और मैं ऊपर कुछ डेवलप होऊंगा तो मैं नीचे चला जाऊंगा। जैसे क्रूकनबर्ग ट्यूमर के बारे में हम देखते हैं। क्रूकनबर्ग ट्यूमर, उसको भी ध्यान रखना है। लेकिन आप देखेंगे यहां पर जो नीचे से ऊपर जा रहा ट्यूमर होता है उसकी हिस्टोलॉजिकल वैरायटी सीरस टाइप की होती है। मेरी बात समझ रहे हैं? वहां पर जब हिस्टोलॉजिकल डिफरेंशिएशन की बात करते हैं वो सीरस टाइप का होगा, जब नीचे से ऊपर जा रहा होगा और वो stomach तक पहुंचेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? तो हिंट ये दिया जाएगा कि नीचे से कैसे ऊपर गया है, वो सीरस टाइप है, वाटरी नेचर का होगा, सीलिएटेड सेल्स होंगी, कुछ ऐसा प्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा। और वो नीचे से ऊपर जब जा रहा होगा तो बायोप्सी की जो फाइंडिंग होगी उसमें लिखा हुआ होगा सीरस टाइप ऑफ सेल्स। जबकि अगर यहाँ stomach से नीचे उतरता हुआ, stomach का कोई ट्यूमर नीचे को उतरता हुआ ओवरी तक पहुंचता है, जिसे हम क्रुकनबर्ग ट्यूमर कहते हैं, तो वहां पर जब हम बायोप्सी लेने का प्रयास करेंगे तो सेल्स की प्रेजेंस म्यूसिनस टाइप होगी। तो जब नीचे से ऊपर जाएगा, ऊपर से नीचे जाएगा, तो वहां म्यूसिनस टाइप बायोप्सी के दौरान हमें देखने को मिलेगा। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कैसे हम डिफरेंशिएट करेंगे, ऊपर से नीचे गया, नीचे से ऊपर आया। देखें ये नीचे से ऊपर की ओर चढ़ते समय लिम्फ नोड तक जा सकता है, लीवर तक, लंग्स तक, stomach तक। अब क्रुकनबर्ग ट्यूमर के बारे में मैंने आपको बताया ना, बायलैटरल प्रेजेंटेशन वहां पर भी होगा, लेकिन ये stomach से नीचे उतर के जा रहा है, जबकि हम नीचे से ऊपर जाने की बात कर रहे हैं तो 45 ईयर ओल्ड बायलैटरली ओवेरियन मास है, एसाइटिस है, आप समझ सकते हैं ऊपर की ओर चढ़ रहा है ओमेंटम को क्रॉस करते हुए, ओमेंटम को इन्वॉल्व भी कर लिया, सीटी स्कैन पर ये सारी चीजें पता चल रही हैं। हाई प्रोबेबिलिटी किस ट्यूमर के डेवलप होने का होगा, तो आप जानते हैं मोस्ट कॉमन जो एपिथेलियल ट्यूमर होता है वो सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा होगा, उसी की ये स्टोरी बनाई गई है। अब आगे देखते हैं बायलैटरल ऐसा प्रेजेंटेशन दोनों ओवरी को इन्वॉल्व करने का क्रुकनबर्ग ट्यूमर में भी देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर ये सीए stomach से नीचे उतरा है। ये क्रुकनबर्ग जो ट्यूमर होता है वो मेटास्टैटिक ट्यूमर सीए stomach का होता है जो ओवरी तक पहुंचा है। ये लिम्फेटिक रूट से जाता है, जबकि वहां पर ट्रांससिलोमिक रूट से गया था, ऊपर क्यों चढ़ा था, ये लिम्फेटिक रूट से नीचे को उतरा है। यहाँ पर हिस्टोलॉजिकल एग्जामिनेशन के दौरान mucin producing signet ring cancer cells देखने को मिलते हैं जो गैस्ट्रिक ओरिजिन के होंगे। तो यहाँ वाले जो होते हैं सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा वाले, ये जब ऊपर क्यों चढ़ेंगे तो सीरस टाइप के होंगे, जबकि ये वाला जब नीचे उतर करके आता है तो ये mucin producing signet ring cancer cells होते हैं। एम्स में पूछा गया question, 50 year old female presented with bilateral solid ovarian mass. ये सॉलिड नेचर का ट्यूमर होता है जिसमें एसाइटिस होगा। अपर जीआई एंडोस्कोपी करने पर ulcerative growth pyloric region of stomach में देखने को मिला। ठीक है, तो यहाँ पर बायलेटरल ओवेरियन ट्यूमर है, stomach के पायलोरिक रीजन को इन्वॉल्व कर रहा है, ये चीज़ फोकस करते हुए कह रहे हैं, तो ऑप्शन हमारे सामने क्रूकनबर्ग ट्यूमर का बनता है। अगर यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन है तो एम्स ने एक और ज़्यादा क्लियर करते हुए क्वेश्चन डेवलप किया। 55 year old female presented with abdominal mass on surgery. जब उसकी surgery की गई एब्डोमिनल मास का फर्दर वो सारी चीज़ें देखी गई हैं, मतलब सारे इन्वेस्टिगेशन हो गए, ठीक है, अल्ट्रासाउंड हो गया, ये हो गया, वो हो गया, सारी चीज़ें हो गई, सीटी स्कैन सारी चीज़ें हो गई। जब surgery किया गया तो surgery के दौरान बायलेटरल ओवेरियन मास थे और उस ओवेरियन मास का स्मूथ सरफेस था। जब उस सारी चीज़ों को निकाल करके हिस्टोपैथोलॉजिकल सैंपल एग्जामिनेशन के लिए भेजा गया तो फिर वहाँ पर म्यूसिन सेक्रेटिंग सेल्स थे, सीरस नहीं था। यहाँ पर सिग्नेट रिंग शेप के सेल्स हमें देखने को मिले। डायग्नोसिस क्या है? क्रूकनबर्ग ट्यूमर का नाम याद रखना है। मैंने आपको बताया था यहाँ पर सैमोमा बॉडीज की प्रेजेंस। सैमोमा बॉडीज कहाँ पर होते हैं? सीरस ओवेरियन या सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा के मामलों में, या सीरस एडिनो ओवेरियन ट्यूमर, फिर papillary thyroid cancer, meningioma, mesothelioma के मामलों में ये सैमोमा बॉडीज देखने को मिलते हैं। ध्यान रहे ये जो सैमोमा बॉडीज होते हैं ये कंसेंट्रिक कैल्शियम रिंग होते हैं जो डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन की वजह से बनते हैं। ओवरऑल हम लोगों ने इतने डिस्कशन से समझने का प्रयास किया क्या होता है प्रेजेंटेशन, किस तरीके से वो डेवलप होते हैं, और हमने ये भी देखने की कोशिश किया सीरस सिस्ट एडिनोकार्सिनोमा कितने मामलों में देखने को मिलेगा, कितनी मैलिग्नेंसी का रिस्क होता है, कितना बायलेटरल होने का रिस्क होता है, बायलेटरल होने का रिस्क ही क्यों होता है, वो सारी चीज़ें। नीचे से ऊपर जा रहा है तो कैसा होगा। ऐसे ही एक और है जो बायलेटरल प्रेजेंटेशन रखता है लेकिन उसका प्राइमरी लोकेशन stomach में होता है, सीए stomach के मामले में जो क्रोकनबर्ग ट्यूमर होते हैं उनके बारे में हम लोगों ने स्टडी किया था। बाकी सारे एपिथेलियल ट्यूमर और रिमेनिंग पार्ट्स को हम अगले लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करेंगे।